अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, कैसे हो आप लोग। इस वीडियो में जानेंगे saudi arabia का tourist visa जो मल्टीपल होता है उसके बारे में, और saudi arabia का Family Visit Visa जो मल्टीपल होता है उसके बारे में। ये दोनों में क्या डिफरेंस होता है इसको समझेंगे इस वीडियो में, तो वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। तो देखिए, दोनों ही वीज़ा जो है मल्टीपल होता है, और मल्टीपल का मतलब क्या होता है कि आप उस वीज़े में saudi arabia एक बार से ज़्यादा बार आ सकते हो, मल्टीपल टाइम आ सकते हो, दो बार तीन बार, कोई लिमिट नहीं, आ सकते हो। लेकिन दोनों ही वीज़ा का वैलिडिटी होता है। पहले बात करते हैं जो Family Visit Visa का Multiple Visa होता है उसके बारे में। देखिए, जो Multiple family visit visa होता है, ये वीज़ा सिर्फ उन्हीं को मिलता है जिनका फैमिली मेम्बर saudi arabia में काम कर रहे हैं। एग्जाम्पल पे मैं यहाँ पे काम कर रहा हूँ, तो Family Visit Visa जो मल्टीपल वाला होता है उसमें सिर्फ मेरे फैमिली वाले लोग ही आ सकते हैं, मैं उनके लिए अप्लाई कर सकता हूँ, यहाँ पे रिक्वेस्ट डाल सकता हूँ, कोई अनजान लोग के लिए नहीं डाल सकता। लेकिन जो tourist visa होता है मल्टीपल, वो वीज़ा किसी को भी मिल सकता है। मेरे फैमिली मेम्बर जो हैं वो खुद से ही अप्लाई कर सकते हैं, या फिर कोई कोई भी बंदा जिसको भी मन है saudi arabia आने का वो भी अप्लाई कर सकता। अब देखिए, दोनों ही वीज़ा मल्टीपल तो होता है, लेकिन दोनों में अंतर क्या है। जो Family Visit Visa वाला मल्टीपल होता है वो एक साल तक वैलिडिटी रहती है। उसमें क्या है कि एक साल के अंदर तक आपका फैमिली कभी भी आना जाना कर सकते हैं। इस वीज़े को हर नब्बे दिन में बढ़ाना पड़ता है। पहले तो jawazat से बढ़ जाता था, अभी कोई कंट्री में जाके फिर घुसना पड़ता है, यानी एग्जिट री एंट्री करके बढ़ाया जाता है। तो कुल मिला के कह लीजिए, जो Family Visit Visa का Multiple Visa होता है उसमें एक साल तक कोई बंदा रह सकता है इस वीज़ा में आकर के। लेकिन जो tourist visa होता है Multiple Visa, वो भी मल्टीपल है, लेकिन उस वीज़े में आप सिर्फ 90 डेज़ तक ही saudi arabia में रह सकते हो, 90 दिन से ज़्यादा आप नहीं रह सकते। लेकिन वो वीज़ा का भी वैलिडिटी एक साल की होती है। अब एक साल के अंदर 90 दिन आप पाँच पाँच दिन करके रहो या एक महीना करके रहो, जितना भी दिन करके आप रहो, 90 दिन से ज़्यादा आप saudi arabia में उस वीज़ा में नहीं रुक सकते। कई लोगों के साथ में ये मिसअंडरस्टैंडिंग रहता है कि tourist visa मल्टीपल ले लेंगे, उसके बाद हर 90 दिन में हम भी उसको बढ़ाएंगे, लेकिन वो बढ़ता नहीं है मेरे भाई। अगर आपके पास tourist visa है saudi arabia का मल्टीपल वाला, तो आप इस चीज़ को याद रखिए, उस वीज़ा में टोटल आप 90 दिन ही स्टे कर सकते हो saudi arabia में, 90 दिन से ज़्यादा नहीं कर सकते। इसको एग्जाम्पल देके समझा रहा हूँ। मान लीजिए किसी के पास Multiple Visa है, tourist visa, वो बंदा आना चाह रहा, वो आया saudi arabia में, 10-15 दिन रुका, फिर वो चला गया। उसके बाद जितना दिन वो रहा उतना दिन 90 दिन से माइनस कर लीजिए, अगर 10 दिन रहा तो 80 दिन और बचा।
फिर वो बंदा तीन चार महीना बाद घुसा उसी वीज़ा पे, तो फिर से वो जितना दिन भी रहा, मान लो बीस दिन रहा, फिर वो चला गया, टोटल तीस दिन हो गया, पहले दस बीस, अब उसके पास बच गया साठ दिन। तो इस तरह से एक साल के अंदर वो नब्बे दिन स्टे कर सकता है सऊदी अरब में। नब्बे दिन अगर पूरा नहीं हुआ तो जितना बार चाहे आना जाना कर सकता है सऊदी अरब। ये जो दोनों ही वीज़ा होता है, ये वीज़ा लेकर के आप सऊदी अरब का कोई भी एयरपोर्ट में उतर सकते हो। ऐसा कोई रूल नहीं है कि इसी एयरपोर्ट में आना है, इसी शहर में आना है। ये दोनों वीज़ा लेने के बाद आप जहाँ चाहें घूम सकते हैं सऊदी अरबिया में, कोई रिस्ट्रिक्शन नहीं है। एक चीज़ याद रखिएगा, ये दोनों ही वीज़ा में आप हज नहीं कर सकते, बाकी उम्रा करने के लिए कोई पाबंदी नहीं होती। आपको जितना बार उम्रा करना है आप कर सकते हो। तो उम्मीद करूँगा सऊदी अरब का जो tourist visa है और फैमिली Visit Visa जो Multiple Visa होता है, ये दोनों के बीच में जो डिफरेंस है वो आप लोगों को समझ में आ गया होगा। वीडियो को शेयर करके बाकी लोगों तक भी पहुंचाइए। चैनल पर नए हैं सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह के इन्फॉर्मेटिव वीडियोज़ आपको आगे भी मिलते रहेंगे। वीडियो को देखने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया।